Hello students, I am Kalpana Mishra and welcome back to our YouTube channel. Students, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Class 10th Science के Important Long Questions। बेटा चैनल पे मैंने बहुत सारे Sample Paper, Important Questions की वीडियो प्रोवाइड कर रखी है और ये वीडियो जो है 5 मार्क्स के Important क्वेश्चन की, प्रॉपर 5 मार्क्स के, ठीक है। तो आपका जिस हिसाब से बोर्ड का पैटर्न आया है, 5 मार्क्स का जो क्वेश्चंस हैं वो 3 चैप्टर से आने हैं, ठीक है, ओनली 3 चैप्टर से। कौन कौन सा chapter? Chapter number 3 metal and non metal, chapter number 7 according to new book, ठीक है, मैं बोल रही हूँ according to new book, chapter number 7 reproduction in animals, how do organism reproduce, ठीक है। और उसके बाद आपका chapter number 11 according to new book electricity, यहाँ से आपको 5 मार्क्स के 3 क्वेश्चन आएंगे, तीनों में इंटरनली चॉइस होगी। तो ये जो 15 नंबर के क्वेश्चन है ना, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ, इसके अलावा आपका कोई क्वेश्चन नहीं आएगा लॉन्ग। और बस इतने क्वेश्चन आप डेली रूटीन में इसमें से 4 4 5 5 या 2 2 3 3 डेली क्वेश्चन करना शुरू कर दो तो आप आराम से इसकी लॉन्ग क्वेश्चन की तैयारी कर लोगे, ठीक है। तो बेटा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो चैनल को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करके रखना, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपके साथ चैप्टर 3 के क्वेश्चन शेयर करूँगी, फिर 7 के, फिर 11 के, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू न्यू बुक बोल रही हूँ, नहीं तो कई बच्चे कंफ्यूज हो जाएं, इसलिए मैंने साथ में नाम भी बोला हुआ है, ठीक है। तो अगर इसके आंसर्स भी चाहिए होंगे तो आप मुझे बताना, तो मैं कोशिश करके एक एक चैप्टर के आपको question with answer long question share कर दूंगी। अभी सिर्फ मैं क्वेश्चन डिस्कस करने वाली हूँ, ठीक है। तो चलिए शुरू करती हूँ। तो ये है बेटा chapter number 3 metal and non metal chapter का क्वेश्चंस, लॉन्ग क्वेश्चन। तो ये जो है इंग्लिश मीडियम में है, अगर पंजाबी मीडियम वाले बच्चों को भी चाहिए लॉन्ग क्वेश्चन की लिस्ट तो मुझे बता देना, तो मैं जल्दी आपके लिए लॉन्ग क्वेश्चन आपके भी बना दूंगी। अगर अगर आपको इससे समझ आता है तो आप इससे कर लेना, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका आएगा यहाँ से, जो मोस्ट Important क्वेश्चन है, right difference between metal and non metal. मतलब ये तो ऑलमोस्ट आज तक हमेशा मेरा जो है पंजाब बोर्ड में पढ़ाने का 16 साल का एक्सपीरियंस हो गया अभी तक, ठीक है। तो ये 16 साल जो मैंने निकाले हैं पंजाब बोर्ड को देखते हुए, इसमें ये क्वेश्चन तो हर साल आया हुआ है, हर साल, ठीक है। तो इसलिए सबसे पहला काम आपने इसी क्वेश्चन को करना है। उसके बाद अगला सेकंड क्वेश्चन है explain the meaning of malleability ductility. अब आप कहोगे मैम ये तो छोटा सा है, मेलेबिलिटी डिफाइन कर देना, डक्टिलिटी डिफाइन करना, आप बोल रहे हो इस चैप्टर से 5 मार्क्स का आएगा। तो बच्चों इस चैप्टर से आएगा 5 मार्क्स का, लॉन्ग क्वेश्चन आएगा, बट लॉन्ग क्वेश्चन आपको पता है कैसे आ जाएगा।
मान लो 24 नंबर का आपका लॉन्ग क्वेश्चन है, ठीक है, तो 24 नंबर में ए में आ गया आपका एक्सप्लेन मीनिंग ऑफ मेलेबिलिटी और बी में आ गया आपको sodium and kept immersed in kerosene oil. तो इस तरीके से ये दोनों क्वेश्चन मिला के आपको किसमें आ जाएंगे, 5 नंबर में। समझ आ रही मेरी बात? आएगा आपका जो लॉन्ग पार्ट होगा उसी में और इस तरीके से आएगा, ठीक है। इसलिए जो चीज़ बताते रहो ध्यान से सुनते जाना, समझते जाना, बहुत ईजी है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो चलिए आगे दिखाती हूँ। तो आगे हो गया why sodium kept immersed in kerosene oil. उसके बाद define the following terms mineral ore and gangue, ठीक है, ये डेफिनेशन कर लेना। Give reason why copper is use to make hot water tank not steel. उसके बाद give example of metal which, uh, is liquid room temperature. यहाँ पर ना ये सबसे पहला क्वेश्चन है आपके बुक का, इसमें ना ये जो ये दिया हुआ है, ये जो क्वेश्चन, ये मैं आपको बता रही हूँ, ये करीब कितने साल हो गया, 4 साल हो गया होगा उसके पहले ये क्वेश्चन आया था। और सिंपली आपको क्या करना है, लिक्विड रूम टेम्परेचर पे कौन सी मेटल होती है, किसको हम इजीली नाइफ से कट कर सकते हैं, कौन सी बेस्ट कंडक्टर होती है, कौन सी पुअर कंडक्टर होती है। बस एक सिंपल सिंपल नेम लिख के आपको 5 नंबर मिल रहे हैं इस क्वेश्चन में, है ना, कितना आसान है, ठीक है। तो ये भी आ सकता है, इसलिए इसको इग्नोर मत करना कि इससे लॉन्ग आएंगे तो हम इसको ना पढ़ें, ठीक है। उसके बाद why do ionic compound have high melting point, and, uh, इसी में अगला क्वेश्चन मैंने 7 में, मतलब इस तरीके से आपको 2 नंबर का ये आ जाएगा, 2 का ये आ जाएगा, इस तरीके से मतलब क्वेश्चंस आ जाते हैं। Why do ionic compound have high melting point, what are alloy, what are amphoteric oxide. तो ये छोटे छोटे क्वेश्चन मिला के लॉन्ग क्वेश्चन बन जाता है, इसलिए इसको भी कर लेना। उसके बाद इसी चैप्टर में लास्ट में ये क्वेश्चन दिया हुआ है, उसके 4 पॉइंट हैं, तो उसमें से 3 पॉइंट तो पक्के कर लेना। पहला है platinum, gold and silver are use to make jewellery. दूसरा है sodium, potassium and lithium are stored in kerosene oil. Aluminium is a high reactive metal, still it is use to make utensils for cooking, ठीक है। तो ये पॉइंट जरूर कर लेना 3। उसके बाद अगर इस चैप्टर से बोलूँ तो ये क्वेश्चन भी करीब 5 साल पहले, कोविड के पहले, ठीक है, कोविड के दो, एक दो साल पहले ये क्वेश्चन भी आपका बोर्ड में आ चुका है, ठीक है। तो ये जो है क्वेश्चन जरूर कर लेना, electronic dot structure of the sodium, magnesium, oxygen and show the formation of Na2O and MgO by the transfer of electrons, ठीक है। What are the ions present in compound, ये पूरा एक ही क्वेश्चन है, वो पूरा का पूरा 5 नंबर में आया था ये ऐसे ही, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका चैप्टर 3 के क्वेश्चन की लिस्ट। अगला चैप्टर हम स्टार्ट करते हैं, how do organism reproduce, ठीक है। तो ये chapter number 7 according to new book है, ओल्ड बुक है तो chapter number 8, describe the structure of flower, most important. Flower तो हर साल आता है, ठीक है। मैंने पहला क्वेश्चन ही ऐसा रखा है कि जो हर साल आता है। बैड लक हो आपका कि अगर नहीं आया, इसीलिए मैंने और क्वेश्चंस भी लिख दिए कि अगर ये नहीं आया तो इनमें से तो पक्का आना ही आना है, ठीक है।
सेकेंड है आपका explain male reproductive system, explain female reproductive system, different method of contraceptions, change seen in girls and boys in puberty time, दोनों में, ठीक है, दोनों कर लेना। उसके बाद different method of the asexual, ये ए अलग लिख गया तो ये इकट्ठा लिखना, ठीक है, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। उसके बाद difference between sexual and asexual reproduction. देखो ये मैंने बहुत चूज करके इसमें से क्वेश्चन निकाले हैं हुए, अगर बाई चांस कोई और क्वेश्चन आता है तो वो आपका और करके चॉइस में आएगा, और इनमें से एक क्वेश्चन आपका डेफिनेट आना ही आना है बोर्ड में, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं हम अगला चैप्टर, चैप्टर नंबर 11 इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। तो इलेक्ट्रिसिटी में देखो कौन कौन से क्वेश्चन। सबसे पहला मोस्ट Important क्वेश्चन अगर मैं बोलूँ तो वो फर्स्ट है ओम्स लॉ, और इसकी वेरिफिकेशन प्रॉपर पूरे 5 नंबर में करनी है, ठीक है। उसके बाद है what is the minimum and maximum, ये भी क्वेश्चन कई बार आ जाता है। रेसिस्टेंस, ये एक न्यूमेरिकल है, बहुत ईजी न्यूमेरिकल है, तो इसको जो बच्चों ने किया होगा उनको पता होगा, बहुत ईजी है। कंबाइन 4 रेसिस्टेंस, ये 4 रेसिस्टेंस 4 ओम, 8 ओम, 12 ओम, 24 ओम, सभी को कंबाइन करके मिनिमम और मैक्सिमम रेसिस्टेंस निकालना है, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। On what factor does the resistance of a conductor depend on, एक क्वेश्चन ये कर लेना। अच्छा, ये क्वेश्चन मैंने यहाँ पे इसलिए लिखा है ना आपको बताने के लिए कि आपको अगर जो है डेरिवेशन आ गए कि सीरीज़ की डेरिवेशन आपको करनी है तो कई बार उसके स्टार्टिंग में ओम्स लॉ लिख देते हैं कि स्टेट ओम्स लॉ। तो ओम्स लॉ में आपने क्या करना है, सिर्फ डेफिनेशन लिख करके उसके बाद आपको जो है रेसिस्टेंस इन सीरीज़ को ड्राइव करना है, ठीक है। जिन बच्चों ने क्वेश्चन किया होगा उनको पता लग रहा हो, जिनको नहीं आता आप मुझे बताना, मैं सभी क्वेश्चन के आंसर लेके जल्दी से जल्दी कोशिश करूँगी आने की। इसके लिए आपको वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना होगा। इस वीडियो पे 100 लाइक कर दो, मैं सभी के सॉल्यूशन ले आऊँगी, ठीक है। उसके बाद आ जाता है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। जैसे हमने यहाँ पे अभी सीरीज़ पढ़ा था वैसे ही आपका पैरेलल में है, ठीक है। उसके बाद इसी चैप्टर में एक क्वेश्चन है, उसमें पॉइंट्स है काफ़ी, एक्सप्लेन द फॉलोइंग। तो first tungsten, why is the tungsten used almost exclusive for the filament of, मतलब ये Important क्वेश्चन है जो भी मैं बता रही हूँ आपको। और ये electric heater such as the toaster, electric iron made up of the alloy rather than the pure metal. उसके बाद वाई सीरीज अरेंजमेंट, ये क्वेश्चन कई बार आ जाता है, जैसे मैंने आपको 2 और 3 की रेशो बताया था ना, तो ये इसमें भी आ जाता है, ठीक है। तो why is the series arrangement not used for the domestic circuit. और उसके बाद जो है, हाँ, इसी का मतलब यही क्वेश्चन के आपके 4-5 पॉइंट दिए इस चैप्टर का, शायद जब सबसे लास्ट क्वेश्चन है ये, ठीक है, तो वहाँ आप चेक करना इसको। And how does the resistance of a wire vary with it, vary नहीं आएगा यहाँ पर, वैरी, ठीक है, vary.
with a cross section area. ठीक है, why are the copper and aluminium wire usually employed for the electricity of transmission. ठीक है, ओके स्टूडेंट्स, तो आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुई हो। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.